दोस्तों आपने अक्सर रंग बिरंगी मचलियों को एक्वेरियम में तैरते देखा होगा अगर आप परियटन के लिए किसी समुदरी तट पर गए होंगे तो आपने फिशिंग का आनंद भी उठाया होगा लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि अपने आकारों और नसलों के लिए मशुहूर संसार की टॉप 10 मचलियां कौन सी हैं जो संसार भर में सबसे विचित्र मानी जाती हैं अगर नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि हम आज कुछ खास दस नसलों के बारे में आपको यही बताने वाले हैं संसार में 6 दसवे नंबर पर आने वाली ये मचली एक बहुत ही विचित्र मचली है ये मचली अधिकतर ऊशन कटी बंधिय वा उपूशन कटी बंधिय समुद्री जल में पाई जाती है वयस होने तक इस मचली का वजन 1.4 टन हो जाता है वो इसकी लंबाई अधिकतम 5.5 मीटर तक बढ़ सकती है इन मचलीयों की आबादी कम है किन्तु ये जल का एक विचित्र जीव माना जाता है ये देखने में बहुत ही आकरशक दिखाई देती है संसार में 9 नमबर पर आने वाली ये विचित्र मचली एक लुप्त प्राय प्रजाती के रूप में भी जानी जाती है यदि आप इस मचली को देखना चाहते हैं तो आपको कला कैस्पियन और एड्राइटिक सागर की ओर रुख करना होगा इस मचली का अत्तिरिक शिकार किया जाता है और व्यवसाई के लिए इसका प्रयोग भी वर्षों से हो रहा है इसके अधिक्तम लंबाई 23.6 फीट तक हो जाती है वहीं इसका वजन अधिक्तम 1500 किलोग्राम के आसपास तक देखा गया है नमबर 8 फूद विंकर सनफिश ये मचली अपनी कीमती नसले के लिए संसार की आठवे नमबर की शिर्ष मचली मानी जाती है यह दक्षणी गोलार्थ के समुद्री पानी में खोजी गई थी ये संसार की सबसे बड़ी मचली प्रजातियों में से एक मानी जाती है इसे अभी जल्द ही खोजा गया था इसके वेवहार के बारे में अभी खोज चल रही है ऐसा माना जाता है कि ये मचली सल्क पर मिलती है नमबर 7 शार्प टेल मोला संसार की साथवे नंबर की ये विचित्र मचली उश्न कटिबंदिय समुद्री जल में पाई जाती है कहीं कहीं ये समसीतोश्न समुद्री जल में भी तैरते हुए दिखती है इस मचली की अधिक्तम लंबाई 11 फीट तक हो जाती है वहीं इसका वजन दो टन तक हो जाता है इस मचली की कई प्रजातियां भी पाई जाती हैं जिनमें एनलिड और स्पंज राम की खूपसूरत प्रजातियां भी शामिल हैं नमबर सिक्स ओशन सनफिश ये मचली संसार की छटे नमबर की शिर्च मचली मानी जाती है वयस्क होने पर इस मचली का वजन दो दश्मलाव तीन टन तक हो जाता है वहीं अगर हम इसकी अधिक्तम लंबाई की बात करें तो ये दस दश्मलाव आट फीट तक लंबी हो जाती है ये मचली उश्न कटिबंदिय वसीतोश्न महासागरों में निवास करती है ये मचली समुदरी जैली का सेवन करती है इसको बड़ी मचलियों से खत्रा माना जाता है जो इसके प्राकरतिक शिकारी माने जाते हैं संसार की पांचवे नंबर की ये मचली वयस्क होने पर अधिक्तम 23 फीट लंबी हो जाती है इसका अधिक्तम वजन तीन टन तक माना जाता है ये मचली उश्न कटिबंदिय वा उपोश्न कटिबंदिय महासागरों में पाई जाती है ये अकेले या अपनी प्रजाती के अन्ने साथियों के साथ ही तैरना पसंद करती है ये विबिन विचित्रताओं से भरी हुई है लेकिन इनसानों ने इसका अधिक्तम शिकार करके इसके जीवन पर संकट खड़ा कर दिया है इस मचली को गैलो केरोडो कुवियर नाम से भी जाना जाता है इसकी अधिक्तम लंबाई 16 फीट तक हो जाती है वहीं इसका अधिक्तम वजन 3 तन से भी अधिक हो सकता है ये मचली भी उश्न कटिबंधी सागरों में पाई जाती है इसे मध्य परशांत महासागर के द्वीपों के आसपास भी आसानी से देखा जा सकता है इस मचली के शरीर पर कई धारियां होती है जो इसे बाग जैसे आकरती प्रदान करती है इसलिए इस मचली का नाम टाईगर शार्क रखा गया है इस मचली को आई यू सी अन में रेड लिस्ट में रखा गया है नमबर त्री ग्रेट वाइट शार्क ये मचली मुक्यतह सभी महासागरों के तटिय जल में देखी जा सकती है ये एक खतरनाक शिकारी मानी जाती है ये बारह से चौबीस सेलसियस तापमान में ही रह सकती है वयस्क होने पर इसकी अधिक्तम लंबाई 20 फीट तक हो जाती है वहीं यदि हम इसके वजन की बात करें तो इसका अधिक्तम वजन 3.3 टन से भी अधिक हो जाता है इसका औसच जीवनकाल 70 वर्ष माना जाता है ये दुनिया की एक विचित्र मचली है जो मनुश्यों पर हमला करने के लिए जानी जाती है कई बार इसके हमले से इनसानों को चोट पहुँची है और कई बार उनकी जान भी गई है इस मचली को बड़ी वेल मचली मार सकती है संसार की दूसरे नंबर की इस मचली की अधिक्तम लंबाई 20 से 26 वीट तक हो जाती है वहीं इसका वजन वयस्क होने पर अधिक्तम 19 तन तक हो जाता है ये मचली समशितोष्ण महासागरों में पाई जाती है और ये पानी की सता पर भोजन को तलाशती है वर्तमान समय में इस मचली का लिवर तेल निकाला जाता है इसका भोजन में भी अत्यधिक प्रयोग किया जाता है जिससे इस प्रजाती के विलप्त होने का खतरा भी मंडराने लगा है अब बात करते हैं संसार की नंबर वन मचली की दोस्तों वेल शार्क संसार की शिर्ष मचली मानी जाती है इस मचली की अधिक्तम लंबाई 41.5 फीट तक बढ़ जाती है वहीं इसका वजन वयस्क होने पर अधिक्तम 21.5 तन तक हो जाता है ये मचली गर्म उष्न कटिबंधिय महासागरों में खुले पानी में पाई जाती है इसका अधिक्तम जीवनकाल 70 वर्ष का माना जाता है लेकिन ये मचली भी अपने भविश्यों को लेकर खत्रे में है IUCN द्वारा इस मचली की प्रजाती को लुप्त प्राय प्रजाती के रूप में चिन्हित किया गया है तो दोस्तों दुनिया की खास 10 मचली की प्रजातियों पर बना ये वीडियो आपको कैसा लगा यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें अपने अनमोल सुझाओ लिखें यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और घंटी का बटन दबा कर हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने की सीरीज से जुड़ जाएं धन्यवाद